नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पूर्वी शुक्ला और आप देख रहे हैं boldsky. Pregnancy के दौरान कई बातों का खास ख्याल रखने की जरूरत पड़ती है, जैसे आप क्या खाते हैं, क्या पी रहे हैं, आपको कैसे सोना है, कौन सी चीज़ पढ़नी चाहिए, हर चीज़ का ख्याल या यूं कहें आपकी पूरी lifestyle बदल जाती है। जो महिलाएं ज़्यादा आलू खाती हैं उन्हें गर्भावस्था के दौरान मधुमेह होने की आशंका बढ़ जाती है। जी हाँ, एक अध्ययन से ये खुलासा हुआ है। शरीर में इंसुलिन नाम के हार्मोन के कम बनने से डायबिटीज होती है। इसमें सबसे आम है टाइप 2 डायबिटीज। इसके बाद है Gestational Diabetes, जिसे गर्भावस्था के दौरान होने वाली डायबिटीज भी कहा जाता है। महिलाओं को गर्भावस्था के दौरान होने वाली डायबिटीज के टाइप 2 डायबिटीज में बदलने का अंदेशा रहता है। शोधकर्ताओं ने मधुमेह से बचने के लिए गर्भवती महिलाओं को आलू की जगह दूसरी सब्जियां, फलों या अनाज खाने की सलाह दी है। प्रेग्नेंसी के दौरान होने वाली समस्याओं में मधुमेह एक प्रमुख समस्या है। इसके कारण मां के खून में चीनी का स्तर बढ़ जाता है और भविष्य में मां और बच्चे दोनों के लिए समस्याएं पैदा हो सकती हैं। US National Institute of Health और हार्वर्ड विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने साल 1991 से 2001 के बीच 15,000 महिलाओं पर यह अध्ययन किया जिन्हें गर्भावस्था से पहले कभी मधुमेह नहीं था। इस अध्ययन में ये बात सामने आई कि गर्भावस्था के दौरान जिन महिलाओं ने आलू का सेवन अधिक किया, उनके शरीर में शुगर की मात्रा बढ़ी हुई थी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। हम उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए boldsky.